नमस्कार, SILK TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by Bhagalpur City Developers.
अचानक नवगछिया पहुंचे डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने की बड़ी कार्रवाई। ड्यूटी से गायब रंगरा थाना की पूरी टीम को किया निलंबित। चमकी बुखार को लेकर bhagalpur में अलर्ट। डीएम प्रणव कुमार ने मायागंज अस्पताल का निरीक्षण कर स्वास्थ्य व्यवस्था की ली जानकारी। शुक्रवार को मनाया जाएगा विश्व योग दिवस, सारी तैयारी हुई पूरी। sanhola में पंचायत समिति सदस्यों ने बैठक का किया बहिष्कार, video पर लगाया योजना में धांधली का आरोप। और मुजफ्फरपुर में चमकी बुखार से लगातार हो रही मौत को लेकर भाकपा माले ने किया विरोध प्रदर्शन, आपदा घोषित करने की की मांग। और अब खबरें विस्तार से। बिहार में एक ओर जहां अपराधी बेखौफ होकर अपराध की घटना को अंजाम दे रहे हैं, वहीं दूसरी ओर पुलिसकर्मी ड्यूटी के दौरान नदारद पाए जा रहे हैं। लगातार मिल रही शिकायतों को लेकर पुलिस महानिदेशक गुप्तेश्वर पांडे थानों का औचक निरीक्षण कर रहे हैं। इसको लेकर गुरुवार को डीजीपी ने ड्यूटी में गड़बड़ी पाते हुए नवगछिया रंगरा थानाध्यक्ष समेत पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया। डीजीपी जब रंगरा थाना पहुंचे तो थानाध्यक्ष समेत पुलिसकर्मी ड्यूटी से गायब मिले। डीजीपी ने सारी कार्रवाई सिविल ड्रेस में की। डीजीपी ने महिला थाना, SC/ST थाना का भी निरीक्षण किया। इसके बाद डीजीपी ने डीआईजी विकास वैभव और पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक की और अपराध नियंत्रण को लेकर कई दिशा निर्देश दिए। इसके बाद डीजीपी bhagalpur एसएसपी कार्यालय पहुंचे और कई केसों का रिव्यू किया और शराब तस्करों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने का निर्देश दिया। साथ ही डीजीपी ने पुलिसकर्मियों के कार्यशैली में सुधार लाने के आवश्यक निर्देश दिए।
सर द्वारा नौगछिया जिला में औचक निरीक्षण किया गया है कुछ थानों का। उसमें नौगछिया का जो आदर्श थाना है, टाउन थाना उसका और रंगड़ा ओपी का, तो उसमें उन्होंने जो भी अभिलेख हैं उनकी समीक्षा भी की है, उनका अवलोकन किया है और उनके द्वारा जो लूट और डकैती के जो केस हैं या बाकी जो सेंसेशनल केस हैं जो गंभीर धाराओं में हुए हैं उसके संदर्भ में भी सर के द्वारा दिशा निर्देश दिया गया है। और कैसे हम लोगों को जो रोड पे जो जैसे लूट हो रहा है या डकैती हो रहा है, मेनली जो कैश लूट की जो घटनाएं हैं उन पे कैसे हम लोगों को कंट्रोल करना है, उस संदर्भ में भी दिशा निर्देश सर के द्वारा दिए गए।
देखिए, संपूर्ण पूरे बिहार में जा रहा हूँ, एक ही बात अपने एसपी लोगों से कर रहा हूँ, थानेदार से कर रहा हूँ, डीएसपी से कर रहा हूँ, अपराधियों को दौड़ाओ, अपराधी भागते नजर आने चाहिए, पुलिस दौड़ाते नजर आने चाहिए। मैंने टास्क दिया है, 10 दिन में 15 दिन में इसका असर दिखाई पड़ेगा बांका में।
कोई एक्शन तो नहीं है ना सर बांका में?
आप कोई एक्शन नहीं है। मैंने सबको जो अच्छे काम करने वाले हैं उनका मन बढ़ाया है, जो खराब काम करने वाले हैं उनको चिन्हित करके लाया था, उनको समझा दिया गया है। 15 दिन में आपको बांके में कल, आज से कल से आपको फर्क समझ में आएगा, लेकिन 15 दिन में मुझे उम्मीद है कुछ बढ़िया रिजल्ट आना चाहिए।
naugachiya और bhagalpur में औचक निरीक्षण करने के बाद पुलिस महानिदेशक गुप्तेश्वर पांडे बांका पहुंचे, जहां एसपी कार्यालय में डीजीपी को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। डीजीपी ने बैठक के दौरान क्षेत्र में अवैध बालू खनन और शराब माफियाओं पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने का निर्देश दिया। डीजीपी ने कई थानेदारों को अपनी कार्यशैली में बदलाव लाने और पीड़ितों को न्याय दिलाने का निर्देश दिया। इस दौरान डीजीपी ने सुस्त रवैये को लेकर कई थानेदारों को जमकर फटकार लगाया। मीडिया से बातचीत के दौरान डीजीपी ने कहा कि दोषी बचे नहीं और निर्दोष फंसे नहीं, इसका ध्यान थानेदार को रखना होगा। bhagalpur में चमकी बुखार से हुई 4 बच्चों की मौत के बाद प्रशासन हरकत में आया और गुरुवार को जिलाधिकारी प्रणब कुमार और डीडीसी सुनील कुमार ने जवाहरलाल नेहरू मेडिकल अस्पताल का औचक निरीक्षण किया। जिलाधिकारी ने सबसे पहले अस्पताल के आईसीयू और इमरजेंसी विभाग में पहुंचे और स्वास्थ्य व्यवस्था का जायजा लिया। इस दौरान डीएम ने अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर रामचरित्र मंडल से अस्पताल में मौजूद सुविधाओं और चिकित्सकों से संबंधित जानकारी ली। आईसीयू में उपलब्ध बेड के साथ आपात स्थिति से निपटने के लिए जिलाधिकारी ने पर्याप्त व्यवस्था करने का निर्देश अस्पताल अधीक्षक को और प्रबंधन को दिया। जिलाधिकारी ने इलाज के लिए किए गए इंतजाम को देखा और नियमित तौर पर चिकित्सकों को मरीजों की निगरानी एवं इलाज करने का निर्देश देते हुए लोगों के इलाज के लिए सभी आवश्यक इंतजाम और उपाय करने की बात कही। वहीं अस्पताल अधीक्षक ने कहा कि फिलहाल अस्पताल के आईसीयू में पर्याप्त व्यवस्था की गई है। भारत में योगाभ्यास की परंपरा लगभग 5000 साल पुरानी है। योग को शरीर और आत्मा के बीच सामंजस्य का अद्भुत विज्ञान भी माना जाता है। इस प्राचीन पद्धति के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से हर साल 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत वर्ष 2015 में हुई थी। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्ष 2014 में संयुक्त राष्ट्र महासभा को अपने संबोधन के दौरान कहा था कि 21 जून वह दिन है जब उत्तरी गोलार्ध में साल का सबसे लंबा दिन होता है और इस दिन सूर्य जल्दी उगता है और सबसे देर में सूर्यास्त होता है। इसके अलावा भारत में 21 जून ग्रीष्मकालीन संक्रांति का दिन होता है। वहीं 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की। इसके बाद वर्ष 2015 से लगातार योग दिवस दुनिया भर में मनाया जाने लगा। वहीं पांचवें योग दिवस को लेकर जिले भर में सभी तैयारी पूरी कर ली गई है। जगह जगह योग स्थल पर साफ सफाई का काम दिन भर चलता रहा। अंग प्रदेश में bhagalpur जिला योग समिति, योग हेल्थ क्लब, बोधि ट्री समेत कई फाउंडेशन के द्वारा शुक्रवार को विशेष योग शिविर लगाया जाएगा। विश्व योग दिवस के पूर्व राजभवन के निर्देश पर तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय की एनएसएस इकाई द्वारा सीनेट हॉल में विभिन्न कॉलेजों के छात्र छात्राओं के बीच योग प्रतियोगिता आयोजित की गई। एनएसएस के विश्वविद्यालय समन्वयक ने कहा कि योग प्रतियोगिता में जिन छात्रों ने बाजी मारी है उन्हें योग दिवस के अवसर पर कुलपति प्रोफेसर लीला चंद्र शाह द्वारा पुरस्कृत किया जाएगा।
अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस को लेकर कुलपति प्रोफेसर लीला चंद्र साहा ने कहा कि योग शिविर लगाने के लिए सभी कॉलेज को दिशा निर्देश दिया गया है। मौके पर एनएसएस के डॉक्टर अनिरुद्ध कुमार, डॉक्टर सुमन कुमार समेत कई लोग मौजूद थे।
राजभवन के दिशा निर्देश से 21 जून को हर महाविद्यालय परिसर में योग दिवस मनाया जाना है। हालांकि गर्मी छुट्टी चल रही है, फिर भी हमारी एनएसएस की टीम इस पर पूरे जोर से लगी हुई है। एनएस के कोऑर्डिनेटर डॉक्टर दीपू महतो जी ने पूर्व में ही सारे कॉलेज के प्राचार्य को पत्र दिया है और कहा है कि एनएसएस की एक्टिविटी के तहत ये योग दिवस पूरे जोर शोर से मनाया जाना है और 21 तारीख को कल सारे महाविद्यालयों में योग दिवस मनाया जाएगा। और एनएसएस इसके लिए आज एक कार्यशाला का भी आयोजन कर रही है। छात्र का एक प्रतियोगिता का भी आयोजन किया गया है योग दिवस को लेके, और आज भी कार्यक्रम चल रहे हैं और कल सारे महाविद्यालयों में ये योग दिवस को लेके कार्यक्रम होंगे।
kahalgaon अनुमंडल के sanhola ट्राइसम भवन में गुरुवार को पंचायत समिति की बैठक आयोजित की गई, जिसमें sanhola प्रखंड के सभी पंचायत समिति सदस्य मौजूद थे। बैठक की अध्यक्षता प्रखंड प्रमुख सुषमा देवी ने किया। इस दौरान मुखिया प्रतिनिधियों ने मनमाने तरीके से कार्य करने का आरोप लगाते हुए कहा कि प्रखंड विकास पदाधिकारी जनप्रतिनिधियों को सम्मान नहीं देते हैं। साथ ही कहा कि video के उदासीन रवैये के कारण क्षेत्र का विकास बाधित हो रहा है। प्रमुख सुषमा देवी ने कहा कि video मनमाने तरीके से अपने आवास के चारों तरफ बाउंड्री वॉल का निर्माण कराया, जिसकी सूचना नहीं दी गई। जनप्रतिनिधियों ने जमकर हंगामा करते हुए बैठक का बहिष्कार किया। चमकी बुखार से हो रही बच्चों की मौत के खिलाफ भाकपा माले और एक्टू ने गुरुवार को नाथनगर सुभाष चौक पर विरोध प्रदर्शन करते हुए 2 मिनट का मौन रखकर बच्चों के आत्मा को शांति की कामना की। कार्यकर्ताओं ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी करते हुए मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे को बच्चों की मौत का जिम्मेदार बताते हुए पुतला फूका। आक्रोशित कार्यकर्ताओं ने चमकी बुखार को राज्य आपदा घोषित करने, मुख्यमंत्री की देखरेख में युद्ध स्तर पर आपात चिकित्सा व्यवस्था करने, प्राथमिक और जिला अस्पताल में इलाज की पर्याप्त व्यवस्था करने, स्वास्थ्य मंत्री को बर्खास्त करने की मांग की। एक्टू के राज्य सचिव मुकेश मुक्त ने कहा कि राज्य के अस्पतालों में बच्चों की मौत का तांडव हो रहा है और सरकार खानापूर्ति में लगी है, जबकि चमकी बुखार कोई लाइलाज बीमारी नहीं है। कार्यकर्ताओं ने कहा कि इस पीड़ादायक स्थिति में भाकपा माले और एक्टू मृत बच्चों के परिजनों के साथ है।
में चमकी बुखार से और राज्य में करीब 150 बच्चों की मौत हो गई है, खास करके मुजफ्फरपुर और सिवान जिले में। और अस्पतालों में उसके इलाज की मुकम्मल व्यवस्था नहीं है, दवाइयों की कमी है, इंस्ट्रूमेंट का कमी है, सीट का कमी है। तमाम जो सरकारी अस्पताल है, प्राथमिक केंद्र से लेकर के बड़े बड़े मेडिकल कॉलेज स्तर तक के अस्पताल, इन तमाम अस्पतालों में चमकी बुखार के इलाज की तमाम जो है दवाइयाँ और उससे संबंधित जो सामान लगता है वो सब उपलब्ध हो, ताकि बच्चे अगर बुखार से पीड़ित होकर के अस्पताल में जाएं तो उसका त्वरित इलाज कराया जा सके और उसको मौत से बचाया जा सके।
रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, आप बने रहिए silk TV के साथ।
किसान अगरबत्ती परिवार की तरफ से आप सभी देशवासियों को ईद उल फित्र की बहुत बहुत मुबारकबाद। किसान अगरबत्ती धरती पर जले आकाश तक महके।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है, आप देख रहे हैं silk TV. Bhagalpur जिला प्रशासन एवं नगर निगम के द्वारा अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया जा रहा है। गुरुवार को नगर निगम ने अतिक्रमण हटाओ अभियान के दौरान बड़ी खंजरपुर चौक और मायागंज अस्पताल के समीप अवैध निर्माण पर बुलडोजर चलाया। वहीं अभियान के बावजूद अतिक्रमणकारियों के हौसले बुलंद हैं। जिला प्रशासन और नगर निगम की ओर से चलाया जा रहा अभियान पूरी तरह बेअसर दिख रहा है। कारण यह है कि लव लश्कर के साथ हटाए जा रहे अतिक्रमण अभियान में एक ओर जहां अतिक्रमण हटाया जाता है, वहीं अतिक्रमण दस्ता के जाते ही फिर से स्थान अतिक्रमित हो जाता है। शहर के तिलका मांझी चौक, खलीफाबाग चौक, भेराइटी चौक के समीप निगम प्रशासन ने अतिक्रमण हटाकर वाहवाही तो लूट ली, लेकिन फिर से अतिक्रमण न हो इसके लिए कोई ठोस इंतजाम नहीं किया। अतिक्रमण को लेकर bhagalpur के लोगों ने क्या कुछ कहा, आइए हम आपको दिखाते हैं।
हम लोग को भूख मर रहा है, हम लोग को जगह दीजिए। हम लोग को चार गो बाल बच्चा को हम लोग कैसे पोसेंगे? हम लोग को सर्विस नौकरी नहीं है ना, जो हम लोग नौकरी करके हम लोग को बाल बच्चा को पोसेंगे।
पब्लिक को बहुत फ़ायदा हुआ, ट्रेन वगैरह चलने में आराम हुआ, लोगों को स्टेशन जाना पड़ता था, बहुत कष्ट होता था, लोग थोड़ा सा आराम से जाता है। और दूसरी बात है कि रोजी रोटी फुट पर सब लोगों का है, उसको भी व्यवस्था किया जाए कि लोग चार बच्चा कहाँ पोसेगा, उसी फुट पर जीवन भरना है सबको।
वैसे तो नगर निगम और प्रशासन के द्वारा चलाया जा रहा अतिक्रमण अभियान सराहनीय है क्योंकि उससे जाम हटता है, लेकिन ये देखने की ज़रूरत है कि क्या उसमें स्थायित्व है कि नहीं, और उस पर निगरानी रखने की ज़रूरत है कि क्यों कि दोबारा वो अतिक्रमण हो जाया करता है अक्सर जगहों पर। और साथ साथ ये भी देखने की ज़रूरत है कि क्या जो पुराने अतिक्रमण हटाए गए और क्या उन अतिक्रमण हटाने के दौरान उनको क्या पुनर्विस्थापित किया गया कि नहीं।
bhagalpur के सजौर थाना क्षेत्र दराधी पुल के नीचे बोरे में बंद शव मिलने से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई। शव मिलने की सूचना मिलते ही आसपास के ग्रामीण की भीड़ मौके पर जमा हो गई। वहीं घटना की सूचना मिलते ही सजौर पुलिस मौके पर पहुंचकर जांच में जुट गई। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि स्थानीय लोगों ने अंधरी नदी में बोरे में बंद शव को देखा, जिसके बाद इसकी सूचना पुलिस को दी। फिलहाल शव की शिनाख्त नहीं हो पाई है। वहीं पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। अगर आप किसी काम से bhagalpur विश्वविद्यालय जा रहे हैं या जाने के लिए सोच रहे हैं तो अपने साथ पीने का पानी जरूर ले जाएं। इन दिनों विश्वविद्यालय के प्रशासनिक भवन में पानी के लिए त्राहिमाम मचा है। जरूरी कार्य से विश्वविद्यालय आए छात्र छात्राओं को अगर भीषण गर्मी में प्यास लग जाए तो यहाँ एक गिलास पानी भी मिलना मुश्किल है। विश्वविद्यालय कैंपस में एक भी प्याऊ की व्यवस्था नहीं है। वहीं समस्याओं को देखते हुए सीनेट सदस्य सह चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी संघ के सचिव बलराम सिंह ने कुल सचिव कर्नल अरुण कुमार सिंह को पत्र लिखकर पानी की व्यवस्था करने की मांग की है। बलराम सिंह ने कहा कि तपिश भरी गर्मी में विश्वविद्यालय प्रशासन को छात्र हित का ध्यान रखते हुए अविलंब पेयजल की व्यवस्था करनी चाहिए।
पानी और शौचालय इस विश्वविद्यालय में इस तरह का समस्या है। बार बार प्रशासन से अनुरोध करने के बाद भी पेयजल का व्यवस्था नहीं हो पा रहा है। परिसर में एक चापानल भी नहीं है। छात्र छात्राएं, अभिभावक, कर्मचारी, शिक्षकगण पानी के लिए त्राहिमाम हो रहा है और प्रशासन एकदम निश्चिंत से हैं। बार बार कल हम उनको लेटर दिए हैं, अनुरोध भी किए। जो पूर्व में 4 कैंट कूलर लगा था वो कहाँ है, उसका कोई नज़र ही नहीं आ रहा है। फिर से वो अभियंता विभाग को बुलाए और बात किए हैं। अब देखा जाए जो कब तक लगेगा कि सिर्फ कागज़ पर ही बात रहेगा।
अंगधरा मंजूषा समिति और कला बिंदु द्वारा आयोजित अभिरुचि नारी की शक्ति कार्यक्रम के तहत bhagalpur के आनंद चिकित्सालय रोड स्थित हॉबी सेंटर में 5 दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यशाला में अंगधरा के रविकांत शर्मा और कला बिंदु के सानू कुमार ने महिलाओं और छात्राओं को स्वावलंबी बनाने के लिए मंजूषा, चित्रकला, क्राफ्ट, फाइन आर्ट एवं मूर्तिकला की बारीकियों के बारे में बताया। गर्मी की छुट्टी देखते हुए आयोजक ने महिलाओं व छात्राओं को लोक संस्कृति से जुड़ने और स्वावलंबी बनाने को लेकर कार्यशाला का आयोजन किया, जिसमें महिलाओं ने भी पूरे उत्साह से हिस्सा लिया और मंजूषा कला समेत कई प्रकार के कला एवं संस्कृतियों की जानकारी ली। सभी प्रतिभागियों ने पेंटिंग के गुर सीखे। प्रतिभागी सोना कपूर ने कहा कि इस तरह के आयोजन बच्चों के साथ महिलाओं को अपनी लोक कला और संस्कृति से जोड़ते हैं और पहली बार मंजूषा कला सीखकर बेहद अच्छा लग रहा है।
इसकी पहचान पूरे देश में है और लोग इसका व्यवहारिक इस्तेमाल भी करें। अंगधरा मंजूषा समिति के रविकांत शर्मा ने कहा कि पहले चरण में शामिल हुए प्रतिभागियों में से चयनित होने वाले दूसरे चरण के 15 दिवसीय शिविर में शामिल होंगे, जिसे रत्ना कुमारी के साथ कई विशेषज्ञ प्रशिक्षण देंगे। साथ ही कहा कि केवल कला ही नहीं, इसे रोजगार से भी जोड़ने की जरूरत है। इस अवसर पर सरिता गर्ग समेत कई महिला प्रतिभागी मौजूद थे।
अभिरुचि नारी की शक्ति कार्यशाला 2019। इस कार्यशाला में नारियों एवं महिलाओं को अपनी रुचि के अनुरूप स्वरोजगार एवं स्वावलंबी बनने के प्रयास किया जा रहा है। इस कार्यक्रम में महिलाओं को उनकी रुचि के अनुरूप पेंटिंग, क्राफ्ट और मूर्ति कला से जोड़कर उनको अपनी इस रुचि में आगे बढ़ाकर उनको स्वरोजगार बनाना है। इस कार्यक्रम का आयोजक अंगधरा मंजूषा समिति और सह आयोजक कला बिंदु है। इसके मुख्य प्रबंधक रत्ना कुमारी, रविकांत शर्मा और सानू कुमार है। ये कार्यक्रम दो चरणों में होगी। पहला चरण 5 दिवसीय और दूसरा चरण 15 दिवसीय होगा।
मंजूषा आर्ट के बारे में सीखा है, लाइक इसके बारे में इतना कुछ हमें पता नहीं था। मैं तो specifically I am from Delhi और मंजूषा आर्ट के बारे में पहली बार यहाँ पे आके पता लगा है एंड बहुत अच्छा लगा है कि हमारे bhagalpur के बारे में भी इतना कुछ है जानने के लिए जो हमें अभी तक नहीं पता था। और विषहरी जी की इतनी ज़्यादा मान्यता है यहाँ पे और उसके लिए मंजूषा आर्ट फेमस है। और आगे भी मैं चाहती हूँ कि इसके बारे में पता चले हमें और आगे भी बढ़े, इस आर्ट से आगे बढ़े हम।
bhagalpur के वैरायटी चौक स्थित Eastern Bihar Chamber of Commerce and Industries कार्यालय में बनाए गए जीएसटी सुविधा केंद्र में व्यवसायियों ने वित्तीय वर्ष 2017-18 का 9 और 9A GST दाखिल किया, जबकि 3B GST return व्यवसायियों ने दाखिल किया। इस दौरान वाणिज्य कर विभाग के सोमू कुमार ने व्यवसायियों को जीएसटी से संबंधित कई जानकारी दी और रिटर्न दाखिल किया। शिविर का आयोजन 30 जून तक चैम्बर कार्यालय में होगा, जहां व्यवसायी जीएसटी रिटर्न से संबंधित जानकारी लेकर जीएसटी रिटर्न दाखिल करा सकेंगे। शिविर में चैम्बर के अभिषेक जैन समेत कई पदाधिकारियों ने सहयोग किया और समय रहते जीएसटी रिटर्न दाखिल करने की अपील की। और अंत में चलते चलते एक बार फिर नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by Bhagalpur City Developers.
अचानक नवगछिया पहुंचे डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे ने की बड़ी कार्रवाई, ड्यूटी से गायब रंगरा थाना की पूरी टीम को किया निलंबित। चमकी बुखार को लेकर bhagalpur में अलर्ट, डीएम प्रणव कुमार ने मायागंज अस्पताल का निरीक्षण कर स्वास्थ्य व्यवस्था की ली जानकारी। शुक्रवार को मनाया जाएगा विश्व योग दिवस, सारी तैयारी हुई पूरी।
sanhola में पंचायत समिति सदस्यों ने बैठक का किया बहिष्कार, video पर लगाया योजना में धांधली का आरोप। और मुजफ्फरपुर में चमकी बुखार से लगातार हो रही मौत को लेकर भाकपा माले ने किया विरोध प्रदर्शन, आपदा घोषित करने की की मांग। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए silk TV के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।